सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का सवागत हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेर पर दोस्तों आज की वीडियो है हमारे लिए बहुत ज़्यादा होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में दोस्तों हम लिस्ट ओफ एक यूनिवर्स्टि करने वाले हैं लिस्ट ओफ NIRF रैंकिंग करने वाले है और AISC की जो रिपोर्ट आए 2019 की वो करने वाले है और विजिटर आ कि आज तक किस तरह से इनमें से कॉशन आए है एक्जामिनर किस तरह से कॉशन देता है तो पांच या दस नमर से नंबर से रहे गए हो और प्लिख को Ain आप येF लेने में अगर हम आपको paper first के सभी 10 unit की अच्छे से study करवाएंगे 10 unit PDF study notes देंगे और दोस्तों इसके अंदर हम आपको 20 दिन के अंदर पूरा का पूरा revision करवाएंगे हर एक यूनिट का इसके साथ साथ हम आपको theoretical notes और theoretical video देखते हैं उनसे आपका पूरा का पूरा concept clear हो जाता है इसके अलावा दोस्तों हम आपको इस पेड़ कोर्श के अंदर ये बताते कि ऐसे कौन से कोर्शन है जो एक्जाम के अंदर हर बार आते हैं और कई कोर्शन तो ऐसे दोस्तों जून 2019 exam में और दि message किजिए उस message में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि इस crash course के अंदर क्या कि आपको सुविधाय मिलने वाली है ये course कब से start होने वाला है इसका registration दोस्तों अभी से सुरू हो गया आप हमें जल्द से जल्द message किजिए इसके उपर और हम आपको पूरा का पूरा process बता दें कैसे हो जाते काफी problem और चलिए हम fake university की list देखते हैं यह देखिए हमने यहाँ पर state wise यहाँ पर list दिए है आप देख सकते हैं यह हमने दिल्ली की दिए है दिल्ली के अंदर कौन कौन से university आई है वो देख सकते हैं जैसे commercial university limited दरिया गंज में है और फिर United National University है यहाँ पर यह पूरी की पूरी list दिए है यहाँ पर देख सकते हैं दिल्ली के अंदर कितनी है टोटल साथ fake university है फिर करनाटका में एक है केरला में एक है महराश्टर में एक है वेस्ट वेंगोल में दो है और उत्तर परदेश में फिर कितनी है एक दो तीन चार और पांच छे साथ आठ सब कई बार ऐसे question भी आया है दोस्तो सबसे ज्यादा fake university किस राज्य में हुई है अब की बार तो अब की बार जैसे हमने देखा कि यूपी के अंदर हुई है तो पहले भी एक बार question आया था तो उसका answer भी यूपी था यूपी में सबसे ज्यादा university पाई जाती है fake university तो यहाँ पर हमने सभी की सभी दिविया आप यह देख लेना अगर एक एक का नाम देखना चाहो तो एक एक का नाम यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तो आप चाहे तो वीडियो इस तरीके से रोक के पूरा का पूरा screen shot ले सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से और अगर आपको यह notes से NIRF ranking भी कहा जाता है इसमें से दोस्तो काफी बार question आए अवी तक करीव 3-4 बार question आचुके हैं यह topic हमार ले काफी important है अब यह देखते हैं दोस्तो इसके अंदर क्या होता है राश्टिये ranking framework NIRFG से कहते हैं भारत में उच शिक्षा के सभी संस्थानों को rank प्राप्त करन के लिए बनाया गया है मानो संसाधन विकास मंतरले भारत सरकार दवरा अपनाई गई एक पधती है इसके बारे आप देख सकते हैं दोस्तों यह कब लागू हुआ था कब से शुरू हुआ था यह सारे चीज़ें इसके अंदर दी गई है और कौन-कौन से इसके अंदर college साम university और college ranking में रहे हैं टोफ फोर वो पूछते हैं तो यहां पे हम देख लेते हैं यह देखिए एन आई आरफ इंडियन रैंकिंग दो हजार उन्नीस और आल कटेगरी और आल कटेगरी में सबसे पहले आता है दोस्तों इंडियन इस्टिटूट ओफ टेकनोलोजी मदरास आता है उसके बाद आता है दोस्तों बैंगलोर आता है फिर आयाइटी दिल्ली आता है फिर बोंबे आता है और यह चारों की चारों लगभग हर टाइम यानि की हर साल इनहीं की रैंकिंग रहती है आप यहां पे देख लेना सबसे पहले मदरास आएगा फिर बैंगलोर आएगा पिर दिल्ली आएगा फिर बोंबे आएगा यहां पे और इसमें से question आने की सम्भावना है और आगे हम देखते दोस्तों top 10 universities की बात करें तो यहां पर बैंगलोर आ गया फिर दिल्ली आगया फिर वारणशी आ फिर हैदराबाद आ गया और यहां पे आप पूरा का पूरा ना लेना दोस्तों इन में से कोशन आने के संभावना है उसके बाद में अगर हम Engineering Institute की बात करें तो उसके अंदर आया है Indian Institute of Technology मदरास फिर IIT दिली फिर IIT बॉंबे फिर IIT खडगपूर तो यह आप देख सकते हैं वैसे तो यहां पर हमने युनिवर्स्टी और इंस्टिटूट टोप में रहे हैं तो यह देख सकते हैं IIM Bangalore IIM एहमदावाद IIM कलकत्ता तो अगर आप चाहें तो इनको not भी कर सकते हैं और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे हमारे पास है Medical College के अंदर Medical College के अंदर कौन कौन से रही है All India Institute of Medical Science New Delhi Postgraduate Postgraduate Institute of Medical Education and Research चंडिगर्ड तो यहां पर चार यहां पर हमने दी हुए यह चारों की चारों आप देख लेना नोट कर लेना उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों इंडिये ने रैंकिंग 2019 College के अंदर कौन से College रैंकिंग में रही है तो इसमें आया मिरांडा हाउस दोस्तों यह कोशन पहले आ चुका है करीब 2017 के अंदर कोशन आया था नोवंबर के अंदर की मिरांडा हाउस इसने यह पूछा था कि अब की बार जो रैंकिंग आई है उसके अंदर कौन सा College टॉप में रहा है यह पूछा हुआ था तो इसमें से अब की बार भी कोशन आने की संभावना है तो इसमें आप देख लीज देखें तीन जो College है दोस्तों वो दिल्ली के है टॉप के रहे हैं और एक College है वो चैन नहीं का रहा है इसके अंदर और यहां पर देखें और भी आपको दिख रहे हैं यह भी दिल्ली का है यह भी दिल्ली का है तो दिल्ली के जो College है वो काफी ranking में रहते हैं हम यह कह सकते है और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे हमारे पास Law University Law University के अंदर कौन-कौन से रैंकिंग में रहे है National Law School of Indian Universities Bangalore National Law University New Delhi Nalsar University of Law Hyderabad और फिर है Indian Institute of Technology Khadgpur तो ये Law के अंदर टोप रैंकिंग के अंदर रहे हैं और इसमें दोस्तों जो ज़्यादतर पूछा जाता मैं बताओं इसमें एक तो इसमें से पूछते हैं पहले कोशन आये दो तिन बार इसमें से और एक जो ओर आल है और ओल में से पूछते हैं और ओल के जो हमने सबसे पहले रैंकिंग देखे थी यह जो रैंकिंग देखे थी इसमें से question पूछे जाते हैं तो यह दो चीज तो आपको most important याद होनी ही होनी चाहिए और ओल और जो college है हमारे वो और जैसे हाँ एक यह top 10 universities भी कर सकते हैं और जैस हम बात करते हैं दोस्तों आगे हमारे पास है All India Survey of Higher Education अब यह देखे दोस्तों यह हमारी जो रिपोर्ट है 2018 रिपोर्ट बोला जाता है इसके अंदर यह क्या होता कि इसमें जो data होता वो 2018 का होता और publish यह 2019 को की गई है तो इसमें हम देखते हैं दोस्तों क्या क्या हाइलाइ है इसमें से भी काफी कोशन आने के संभावना रहती है पहले भी इसमें से कोशन आये हैं देखिए इसमें हाइलाइट देखते हैं यूपी हैज फॉट्टी नाइन पैंट थर्टी मेल एंड फिप्टी परसेंट फीमेल आर पर दस सर्वे इसके अंदर क्या है कि जो एन्रो ज़्यादा है पुरुषों के मुकाबले और इसके अंदर जैसे करनाट का के अंदर फीमेल एंड एन्रोल्मेंट पचास पॉइंट चार परशेंट है पचास पॉइंट जीरो फोर परशेंट है और उसके बाद में जैसे ही ये है कि इन राजस्थान मेल एन्रोलमेंट is higher as compared पूरे देश के अंदर जो इन दोनों का अनुपात है मेल फीमेल का वो राजस्थान के अंदर सबसे ज़्यादा रहा है मेल के अंदर उसके बाद में यूजी लेवल स्टुडेंट एन्रॉल 51% मेल एन 49% अक्रॉस इंडिया यूजी लेवल की जो सिक्षा होती है उसके अंदर 51% लड़कों ने एन्रॉल किया है और 49% लड़कों ने एन्रॉल किया है और उसके बाद में जैसे पिएचडी हैस 56.18 मेल एन 43.82 फीमेल इतने इनके अंदर एन्रॉल हुए है और भी इसमें जैसे ये जो हमने बॉल्ड नहीं कियो ये भी आप देख सकते हो सकता है इनमें भ ज्यादा इंपोर्टेंट है तो हमें इन पे ज्यादा ध्यान देना चाहिए और उसके बाद में दोस्तों टोप सिक्स स्टेट हैंविंग हाइस्ट स्टूरेंट एन्रॉल्मेंट और यूपी तमिलाडू महाराष्टर राजस्थान करनाटका इन वेस्ट बेंगोल इनकी इ काफी कोशन आते हैं हमारे पेपर के अंदर करणवाईज लगाना तो इसको आप ध्यान में रखना और एक और जो चीज यहां पर ध्यान रखने वाली है दोस्तों वो यह है कि इन छे स्टेट के अंदर जितना एन्रॉल्मेंट हुआ है वो और जितने भी हमारे स्टेट रह आते जो बागी के स्टेट रहें उन सभी का मिला के ठीक है यह चीज हमें ध्यान रखना जुरूरी है यहां पर रिमेनिंग थर्टी स्टेट इंक्लूडिंग यूटी एस हैव ऑनले 25.76 परसेंटेज ओफ टॉटल स्टूडेंट आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर आप एजुकेशन इंस्टीटूट इन इंडिया देन फीमेल यहां पर इन्होंने डेटा दिया हुआ है कि कितने टोटल कितने टीचर है 57.8 परसेंट के अंदर और फीमेल टीचर कितनी है इन बिहार 78.97% are male teacher and 21.03% are female यहां पर यह दिया हुआ है और उसके बाद में दोस्तों अगर पूरे इंडिया का सर्वे करके ओसत निकाली जाए तो अगर 100 male teacher है तो उनकी एवेज में 73 female teacher ही काम कर रही है तो यह इस तरह के question आ सकते दोस्तों छोटे-छोटे question है पहले इसमें से question आये है AISC report के अंदर तो आप यह देख लेना और इसके अंदर जो highlight है highlight मैं बता देता हूँ और यह दोस्तों काफी problem होती है यह देखना यह ऊपर आगए यह जो सरक के ऊपर आगए यह line पता नहीं कैसे जब convert करते तो हो जाता है चलिए कोई नहीं देखते हम अब देखिए जो AIS AISC की report थी उसके अनुसार जो number of universities है वो कितनी है और यह देखे इसके अंदर यह बताए कि 2019, 2008, 2017 हमें क्या करना है हमें 2019 की देखना है number of universities कितनी है 993 है दोस्तों UGC की जो list है वो अलग है AISC की जो list है वो अलग है वो दोनों को हमें अलग-अलग याद रखना है इसके 993 universities है number of college कितने है 49,931 है और stand-alone institute कितने है 10,725 है तो यहाँ पे आप यह देख सकते हैं अब यह देखे यह university category wise अब category wise देखते है श्टेट पब्लिक university कितनी है दोस्तों 34.303 है institute of national importance कितने है 26 21.60% है तो यहाँ पे आप सभी के सभी देख सकते हैं dimmed university कितने है 21.60% है और state कितने है 13.40% है enrollment percentage यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है और उसके बाद हम देखते हैं दोस्तों उसके बाद में है enrollment for program इसमें से question आया था दोस्तों इसमें से करीब सायद हमारा question आया था 2015 के अंदर question आया था और मैं question दिखाऊं भी गा दोस्तों किस इसमें से question आया है इसमें देखिए जो हमारी art है art के अंदर enrollment कितनी हुई थी 35.90% हुआ था science के अंदर 16.50 हुआ था और engineering के अंदर 13.50% enrollment हुआ था फिर commerce के अंदर आप देख सकते हैं तो इसमें से question आया था कि सबसे ज़्यादा enrollment किस के अंदर हुई थी वो दिया हुआ था कि science के अंदर हुई थी art के अंदर हुई थी किस के अंदर तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो art है art के अंदर सबसे ज़्यादा enrollment हुई है और दोस्तों अगर आपको यह पूरा का पूरा notes चाहिए तो आप यह notes ले सकते हैं हमने paid group बना रखा है पावली के उपर एक बहु चना है दोस्तों यह राश्टर पती है वो दिता है visitor award तो इसके अंदर हम देखते हैं इसके अंदर क्या होता है यहां पर हमने हिंदी में भी दिया हुआ है और इंगलिस में भी दिया हुआ है the visitor award has been instituted in 2014 यह 2014 के अंदर start किया गया था और यह जातर किसके अंदर दिया जाता Humanities, Arts, Social Science, Physical Science, Biological Science और Technological Development के अंदर यह दिया जाता है और अभी जो हमारा visitor award 2019 हुआ था उसके अंदर किसको award मिला था यह हम देख लेकते हैं प्रोफेसर सीबानाथ दूबे, प्रोफेसर संजे सूरी, प्रोफेसर असाद उल्लाह खान और फिर डॉक्टर परित्मा एंड डॉक्टर सलवन रोय चोदरी और इनको यह award क्यों क्यों मिला इनकी यह पूरी जानकरी दी गए जैसे प्रोफेसर सीबानाथ दूबे को क्यों मिला था और कौन शी उन्वेस्टी से संबंदित है ये पंडिचरी उन्वेस्टी से संबंदित है और चिल्डरन चाइल्ड प्रोटेक्शन इसपेसली हीज फॉकस ओन चाइल्ड एव्यूज एंड नेगलेक्ट तो इसके उब इसलिए इनको अवार्ड दिया गया था यहां पे हमने सभी का दिया गया है कि प्रोफेसर संजे पूरी को क्यों अवार्ड मिला था ये कौन सी उन्वेस्टी से संबंदित है ये आप यहां पर पढ़ सकते हैं यह हमने हाइलाइट भी किया हुआ है और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे हमारे पास है यह सभी का हमने दिया है सभी आप पढ़ लेना दोस्तों एक बार अगर आप चाहो तो यहाँ पे हमने हिंदी में भी दिया है हिंदी में भी आप पढ़ सकते हैं और उसके बाद दोस्तों हम question करने की कोशिश करते हैं कि इन में से जो भी हमने topic कि इन में से किस तरह से question आज तक आए हैं यह देखें दोस्तों यह June 2019 का question paper है इसमें से question देखते हम For the day-to-day administration of university, which of the following bodies is responsible? इसके बारे में दोस्तों हमने कल जो वीडियो थी उसके अंदर किया था कि जो हमारी universities होती है उसकी कारिया परणाली किस तरह से होती है उसका instructional function किस तरह से होता है वो सारी बात हमने की थी तो उसके अनुशार जो administrational जो एडमिनिस्ट्रेशनल duties होती है वो किसके पास होती है responsibility वो होती है दोस्तों हमारे पास executing council के पास होती है तो यहाँ पर आप देख सकते कि किस तरह से question आया है अगर आपने वो कल वाली वीडियो देखे तो उसमें आपको असानी से पता चल जाएगा उसके बाद दोस्तों हमारा यह जून में आया था enrollment हुई है कला के अंदर यानि की आर्ट के अंदर science के अंदर commerce के अंदर वो हमने पढ़ा था तो उसके अंदर क्या था दोस्तों उसके अंदर कला के अंदर सबसे ज्यादा enrollment हुई थी और यह तो दोस्तों जैसे की 2019 का पूछ रहे हैं तो अब दिसंबर में पूछेंगे तो उसका भी अंसर क्या आएगा दोस्तों कला ही आएगा और आगे हम देखते दोस्तों यह देखिए यह कोचन इसके नंबर फॉर्टी टू है आम तोर से भारत में केंद्री विशुव विधालों का विजिटर कौन होता है अभी हमने विजिटर आवाड किया था तो विजिटर आवार्ड कोन देता है दोस्तों राष्टर पती देता है और जो सेंट्रल यूवर्श्टी जोते उनके व 2018 के अंदर आया था इसके अंदर हम देखते हैं इसके अंदर क्या कहा है भारती विश्य विध्यलिया प्रणारली का प्रसासनिक और अकादमिक प्रमुख कौन होता है तो इसका अंसर है दोस्तों वोईस चांसलर आफ यूश्टी होता है इसके बारे में भी हमने कल जो वीडि हुआ है दोस्तों यह देखिए यह दिसम्मर 2018 का कोश्चन पेपर है इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है कि निमलिखित में सो कौन सा निकाए भारत में एक विश्य विध्यलिया प्रणाली में सिक्षा की नियुक्ति और अनुमोधन की भूमिका के साथ ससक्त है तो इसका क् प्र Maisos आये गा वही एक्झीकिूटिव कॉंुटिव कॉंुटिय और थी कॉंस्चन आया है और 2010 के अंदर भी कॉषण आया है तो अप देख सकते ही दोस्तों कि किस तरह से कॉंस्चन रीपीट होते है और कितने आसान कॉंशन होते हैं और आगे हम बात करते दोस्तों अगल आती है तो इसका जो ओप्सन है दोस्तो ओप्सन नमर फॉर ए और यानि कि संयुक्त राज्य अमरिका और चीन के वाद हमारे देश में सबसे ज्यादा उच शिक्षा दी जाती है और उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों ये नौवंबर 2017 के अंदर कोशन आया था ये वी जीटर परुसकार प्रात हुआ है तो इसका अंसर है दोस्तों जवारलाल नहरू और हम और अभी हमने पीछे पढ़ा था कि किन किन को अवार्ड मिला है तो देख सकते हैं कि किस तरह से कोश्चन पूछे जाए रहे हैं कितने असान कोश्चन है बस थोड़ा सा हमें ध्यान देने की आवशकता है और उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों यह हमारी NIRF ranking के बारे में पूछ लिया इन्होंने तो इसका जो answer है दोस्तों 2017 की पूछ रहा है 2017 में किस college को मिला था तो 2017 में हमारा Miranda house आया था सबसे first और अब की बार भी क्या है दोस्तों अब की बार भी मिरांडा house आवस फर्श पोजिशन पर चल रहा है तो आप देख सकते कि किस तरह से बिलकुल असान बिलकुल असान question पूछे जाते हैं और उसके बाद दोस्तों यह जनवरी 2017 के अंदर आया था इसके अंदर उन्होंने कहा है कि निमिल लिखित में से dimmed विश्व विजाले के विश्व में कौन सा कथन सही है हमने dimmed university की थी दोस्तों कल तो dimmed university के बारे में कौन कौन सी बाते सही है वो हमें देख रहा है तो इसमें option number two दिया है two में देखते है b c o d b c इसमें देखते हैं वे अपना पाठे कर्म तथा पाठे चेन बना सकते हैं तो ये बात हमने पढ़ी थी दोस्तों जो dimmed university होती है वो अपना सलेवस खुद ते कर शकती है उसके बाद वे दाखिला तथा सुल्क के विश्व में अपने दिसा निर्देश बना सकती है ये बात दोस्तों ये गलत है राज्ये के राज्येपाल डिम्ड विश्व विधाले के कुला धीपती होते है ये बात इसकी सही नहीं है तो आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से कोशन पूछे जा रहे हैं अब ये देखे दोस्तों ये अगस्त 2016 में कोशन आया था इसके अंदर इन्हों ने फिर से रैंकिंग के बारे में पूछ लिया तो इसका अंसर क्या है दोस्तों इसका अंसर ऑप्सन नमर 3 भारते विज्यान संस्थान बैंगलूर अभी हमने रैंकिंग की थी ना दोस्तों तो उसमें सायथ था हां मदरास था उसके अंदर सबसे टोप के अंदर तो आप ये सभी चीज़े एक बार देख लेना दोस्तों उसके बाद जैसे ये जून 2014 के अंदर एक्जाम आया था निमन लिखेल में से कौन सा किंद्रिय विश्यो विध्याले है हमें ये बताना कि सेंट्रल युनिवस्टी इन में से कौन सी है तो आप इसमें हम देखते क एक दो तीन एक दो तीन कौन कौन सी है पंडिचरी उनिवस्टी विश्यो विश्यो भारती एच अन वी गड़वाल विश्यो विधाले ये सारी सारी किया है दोस्तों सेंट्रल युनिवस्टी है और कल जो वीडियो बनाई थी उसके अंदर हमने Central University की पूरी लिस्ट आपको दी थी तो दोस्तो हर एक वीडियो आप हमारी अच्छे से देखा करिए क्योंकि हम जो भी बताते हैं most important चीज़े आपको बताते हैं उसके बाद में दोस्तो निम लिखित में से कौन्ड से कतन केंध्रिय विश्विध्याले से संबंधित हैं तो वह हमें बताने इसके अंदरा option 3 है तरी देखते एक दो तीन केंध्रिय विश्यो विध्याले के स्थापना संसद के अधिनियम दवारा होती यह बात बिलकुल सही दोस्तों यह हमने पड़ी थी भारत के राष्टर पती केंदरी विजिटर विजिटर होते हैं यह अब भी हमने पड़ा विजिटर अवार्ड के दुरान पड़ा था राष्टरी विजिटर विजिटर अवार्ड के दुरान पड़ा था राष्टरी 2015 की बात चल लिया दोस्तों ये पहले कोशन आया था तो भारत में उच्छ सिक्षन संस्थानों में सकल नामंकर अनुपात लगभव क्या था ये बात कर रहे हैं दोस्तों AISHE जो रिपोर्ट थी हमारी अभी हमने पढ़ी थी उसकी ये बात कर रहे हैं ठीक है तो वहां से ये क पुराना कोशन था तो इसमें मत देखना लेकिन अब इसमें से किस तरह से कोशन आ सकता है वह आपको ध्यान रखना जुरूरी है उसके बाद में दोस्तों अप्रेल 2015 में भारत में कुल केंद्री विश्व विद्याले थे यानि कि टोटल सेंट्रल उनिवर्श्टीज कितन विडियो और अब मैंने आपको कोशन भी दिखाये थे कि किस तरह से कोशन आते हैं तो दोस्तों आज के लिए विश्व इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपने वाली वीडियो को सानी से देख सके हैं थाइंक्यू दोस्तों